उत्तर प्रदेश के जला बरेली में बंदे भारत एक्सप्रेस का सांसद मंत्री और महापौर ने किया स्वागत आपको बताते चले बंदे भारत ट्रेन मंगलवार दोपैर में दो वचकर 22 मिनेट के आसपास पूर्व निर्धारत समय बरेली जक्षन पर पहुची रेल्वे ने जक्षन पर बरेली के सांसद संतोस गंगवार उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री डॉक्टर अरुन कुमार बिदायक संजीव अगरवाल डॉक्टर रागवेंद सर्मा और महापौर उमेज गौतम ने बरेली जक्षन पर बंदे भारत ट्रेन का स्वागत किया बरेली के सांसद संतोस गंगवार ने कहा कि यूँ तो बरेली से लखनों के लिए कई ट्रेन है लेकिन बंदे भारत ट्रेन में सफर करने का अलग ही मज़ा है इसको देखते हुए बरेली में बंदे भारत का इश्टापेज दिया गया बंदे भारत ट्रेन आ रही है बहुत ही अच्छी ट्रेन है यह अपने आप में यूनीक ट्रेन है इसमें हर चीज की सुविदा है और यह कम समय में ज्यादा डिस्टेंस पूरा करेगी सुबह से चलेगी लगबग पांच बजे करीज जह से जहां तक मुझे जानकारी है और दस बजे तक ग्यारा बजे तक यह पहुंच जाएगी देरादून तक रास्ते में हर द्वार रुकेगी बरेली लगबग आट बजी आने का समय है तो अगर बरेली दे कोई जाना चाह करें दो गंटे में तीन गंटे में rexद्वार पहुंचांगे दिन बर नहां शाम को चलके फिल लुड़ के पिस तरह से हम्धुर जाने में लोगों को बहुत आसानी होगी लखनौ जाने आने दोनों बहुत आसानी होगी और मैं समझता हूं यह मोधी योगी है इसी कि दि कि यहां से देरादुन को और लखनौ को जोड़ने के लिए यह वंदे भारत ट्रेन चल रही है आज हम उसका स्वागत के लिए यहां बैठे हैं मानिये पधानमंत्री जी के करकबलों से उसका सुभारम हुआ है अब लखनौ क्योंकि अभी लखनौ और देरादुन के लिए प्लाइट नहीं है ऐसे मैं लखनौ जाना और देरादुन जाना अपने आप में एक बड़ी समस्या थी वो समस्या का समाधान होगा और बहुत ते के लिए ये परधानमंत्री श्री नरिंदर पोदीजी ने एक बहुत बड़ी सोगात दीजिए दी है तो इसका जितना फायदा उठा सकते हैं अब उठाईए और आराम से अपनी यात्रा को सुगम मनाईए